देखिए, अगर आप कोई भी हो, आप अगर संस्कारी और संसदीय भाषा में रहेंगे तो आप सब कुछ कर सकते हैं। कवि है, शायर है, गायक है, उसको पूरी छूट है, लेकिन आप किसी पर सीधी तरीके से अनर्गल आरोप लगाएंगे तो उसका जवाब भी आपको देना होगा। बिल्कुल साफ तौर पर वो samajwadi party की प्रवक्ता की तरह ही बेचारी काम करती हैं। अब ये तो akhilesh yadav जी को साफ करना चाहिए।
उत्तर प्रदेश में अब शेरवानी की राजनीति नजर आ रही है। विधानसभा में पहुंचे थे akhilesh yadav और उनके विधायक। हमारे साथ mohsin raza साहब हैं। मोहसिन जी, आपको क्या लगता है शेरवानी क्या दिखाती है? क्योंकि हमने पहली बार देखा था तमाम विधायक, खुद akhilesh yadav भी आए, क्या आजम खान को याद कर रहे थे क्या सब?
नहीं, उन्हें ऐसा लगा कि शायद अब गुंडाराज को लोग पसंद नहीं कर रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी के आदरणीय योगी सरकार जो है उसने गुंडाराज को और अपराध को खत्म कर दिया है, लिहाजा अब मुझे शराफत का चोला पहन के आना पड़ेगा और लोगों को इस तरह से ठगना पड़ेगा। ये ठगने की नई एक कोई रणनीति बनाई है samajwadi party ने, क्योंकि संस्कारी पार्टी कभी रही नहीं है। और इनके मुलायम सिंह यादव जी को भी अच्छी तरह से जब वो बोलते थे तो कहते थे कि अगर संस्कार सीखना है तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं से सीखो। तो चलिए थोड़ा सा बदलाव लाए, लेकिन इसके पीछे भी ईमानदारी नहीं दिख रही है। अगर ईमानदारी दिख रही होती तो मैं सराहना करता। कहीं ना कहीं अभी ये माना जाए कि कोई तरीका है, जिस तरह से स्वामी प्रसाद मौर्य जी को एक स्क्रिप्ट दी गई थी, बाद में कहा गया कि नहीं अब आपको ये स्क्रिप्ट नहीं पढ़नी है, दूसरी स्क्रिप्ट जब तैयार होगी तब पढ़ेंगे आप। तो ये शेरवानी भी उसी का पार्ट है कहीं ना कहीं। ये सिर्फ और सिर्फ अपने को
ये रणनीति क्या दिखा रही है? क्योंकि कल शिवपाल यादव जिस तरीके की बात कर भी रहे थे, अंसारियों की एंट्री कराने की तैयारी है, आप, आपको लग रहा है कि ये एक ट्रैक फिर से उसी पर जारी है?
मैंने कहा ये तुष्टिकरण की राजनीति का पार्ट टू है samajwadi party का और बहुत जल्दी ही सामने आ जाएगा।
एक सवाल और ले लीजिए, जिस तरीके से neha singh rathore के मामले पर सरकार की आलोचना कर रहा है विपक्ष, कह रहा है कि गायक को क्यों टारगेट कर रहा है?
देखिए, अगर आप कोई भी हो, आप अगर संस्कारी और संसदीय भाषा में रहेंगे तो आप सब कुछ कर सकते हैं। कवि है, शायर है, गायक है, उसको पूरी छूट है, लेकिन आप किसी पर सीधी तरीके से अनर्गल आरोप लगाएंगे तो उसका जवाब भी आपको देना होगा, क्योंकि आपको तमाम लोग सुनते हैं, जानते हैं और तमाम आरोप लगाएंगे तो उसका जवाब भी आपको देना होगा, क्योंकि आपको तमाम लोग सुनते हैं, जानते हैं और तमाम लोग आपको अपना आदर्श भी मानते हैं। तो अगर आप कोई गलत काम करेंगे तो कार्रवाई भी आप पर होगी और आपको जवाब भी देना पड़ेगा उसका।
आपको क्या लगता है सपा का इन्वॉल्वमेंट है क्या उस गायक के साथ?
बिल्कुल साफ तौर पर वो samajwadi party की प्रवक्ता की तरह ही बेचारी काम करती हैं। अब ये तो akhilesh yadav जी को साफ करना चाहिए।
बिल्कुल साफ तौर पर उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से लगातार राजनीति गर्म हो रही है और इस मामले को लेकर के भी सरकार ने सवाल किया है। लखनऊ से कैमरामैन संजय के साथ अभिषेक मिश्रा, UP Tak.